तो यार फाइनली डिले कर करके इन्होंने ब्लैक एडम का ट्रेलर दे ही दिया एंड जैसा मैंने एक्सपेक्ट किया था ट्रेलर वैसा ही है, ना ही कुछ ज़्यादा रिवील करती है और एक्साइटमेंट भी बनाई रखती है। एंड जैसे अब डीसी ट्रांसफॉर्म हो रहा है वैसे ही ट्रेलर में कॉमेडी के एलिमेंट्स भी हैं एंड ऊपर से रॉक का करिश्मा भी, जो कि इसे इंटरटेनिंग बना देता है। इसलिए चलो और डिले किए बिना ब्रेकडाउन में डुबकी लगाते हैं। ट्रेलर के फर्स्ट शॉट में ही हमें एक एयरक्राफ्ट दिखाया जाता है एंड आगे के कुछ दूसरे शॉट से ये पता चल जाता है कि इसी से Justice Society of America travel करते हैं। वैसे कॉमिक्स में ऐसा कोई शिप नहीं था, लेकिन जस्टिस लीग के पास जस्टिस लीग क्रूजर था, तो ये वहां से इंस्पिरेशन हो सकता है। नेक्स्ट शॉट में हम ब्लैक एडम के बॉडी को ले जाते हुए देखते हैं एंड उसे एक कंटेनर में रखा जाता है। आप यहाँ containment fluid and cryo solution जैसे टर्म्स को लिखा देख सकते हो, जो कि आप कह सकते हो किसी के बॉडी को हाइबरनेशन वाले फॉर्म में रखने के लिए किया जाता है। अब यहाँ मैं गेस करूँ तो पांच हजार साल पहले एज स्लेव ब्लैक एडम की डेथ हुई। देन फ्रोजन एरिया से जहाँ ये शिप जा रही थी वहां से इसकी बॉडी रिकवर हुई। सिंस वो इतने सालों तक जमा रहा तो उसका बॉडी डिकम्पोज नहीं हुआ और मे बी वो किसी तरह से कर्स्ड होगा, जैसा कि कॉमिक्स में था। अब कर्स्ड कैसे मैं थोड़ा समझा देता हूँ, जिसके लिए हमें कॉमिक्स के पन्नों को पलटना पड़ेगा। तो देखो हुआ क्या था कि खंदक नाम की एंशिएंट सिटी में उस टाइम स्लेवरी चलती थी एंड वहीं एडम अपने फैमिली और भांजे अमन के साथ रहता था। ये अमन नहीं, वो दूसरा अमन था। देन कुछ इवेंट्स हुए जिसके बाद Adam and Aman rock of eternity पे पहुंच गए, जहां उन्हें विजार्ड शज़ैम मिला, वही विजार्ड जिसने बिली बैटसन को सुपर पावर्स दिए हैं। देन विजार्ड ने इन दोनों को भी अपने सुपर पावर्स दिए, बट पावर्स मिलने के बाद अमन शांति बनाए रखना चाहता था एंड एडम अपने फैमिली का रिवेंज लेना चाहता था, जिसके लिए उसने अपने भांजे को ही मार दिया और बन गया ब्लैक एडम। एंड यहाँ से उसकी रिवेंज की जर्नी स्टार्ट हुई। फिर क्या विजार्ड को इसका पता चला, जिसके बाद वो ब्लैक एडम को कर्ज करके कैप्चर कर लेता है एंड उसके पावर्स को एक एंशिएंट नेकलेस में छुपा देता है। तो समझ ही गए होंगे कि आखिर ब्लैक एडम कर्ज कैसे हुआ। वैसे दो साल पहले इसका एक टीजर भी निकला था जिसमें एक पर्पल स्टोन दिखाया गया, जो कि मुझे लगता है कि एंशिएंट नेकलेस का ये रिप्लेसमेंट होगा, इसके पावर का सोर्स होगा। यहाँ हमें फर्स्ट लुक मिलता है केंट नेल्सन का, मतलब कि डॉक्टर फेट का, जिसपे मैं थोड़ी देर में आता हूँ। पहले थोड़ा और बात कर लेते हैं ब्लैक एडम की। तो कॉमिक बुक से सिमिलर ही हमें यहाँ भी उसकी ओरिजिन दिखाई जाती है कि कैसे वो स्लेव था खंदक सिटी में, लेकिन most of the story change कर दिए गए हैं। यहाँ उसके बातों से ऐसा लगता है कि उसे बचाने के लिए उसके बेटे ने अपनी जान दे दी थी। देन वो अल्टीमेटली मर गया था एंड एक तरह से विजार्ड के पावर्स के साथ उसका रीबर्थ हुआ था। कॉमिक बुक्स में भी विजार्ड जब अमन एंड एडम को अपने सुपर पावर्स दे रहा था तब एडम लगभग अधमरा था एंड विजार्ड के चलते वो जिंदा बच पाया था। एक तरह से वहां भी उसका रीबर्थ हुआ था। तो हाँ, वहां से छोटे मोटे इंस्पिरेशन है, बट पूरी स्टोरी चेंज कर दी गई है। तो अभी तक मैं गेस करूं तो जो ब्लैक एडम की बॉडी मिली है वो होश में आया तो अपने पावर्स के लिए वो पर्पल स्टोन ढूंढने गया। इस वाले सीन में उसको वो पर्पल स्टोन मिल गया एंड वो पूरी तरह से ब्लैक एडम में प्रॉपरली ट्रांसफॉर्म हो गया। भाई एज अ फैन मैं इतना ही गेस कर सकता हूँ, स्क्रिप्ट राइटर तो हूँ नहीं। अब आगे बढ़ते हैं जस्टिस सोसाइटी ऑफ अमेरिका पे। तो जस्टिस सोसाइटी ऑफ अमेरिका में है Doctor Fate, Hawkman, Atom Smasher, Cyclone and obviously Black Adam. आप यहाँ हॉकमैन को एयरक्राफ्ट से जंप करते देख सकते हो।
राइट में डॉक्टर फेट है एंड लेफ्ट में एटम स्मैशर। पहले हॉकमैन पे आए तो ये कैरेक्टर इनकारनेशन एक एंशिएंट इजिप्शियन फैरो खुफू का। इनकारनेशन से मेरा मतलब है कि अलग अलग जनरेशन में इसका रिबर्थ होता है। और रही बात इसके पावर्स की, तो ऑब्वियसली इसके पास एंशिएंट इजिप्शियन गॉड्स की तरह पावर्स हैं एंड कुछ एंशिएंट वेपन्स भी। यहीं पे हम एटम स्मैशर को भी देखते हैं एंड I guess आपको पता चल ही गया होगा कि इसके सुपर पावर्स मार्वल के एंटमैन जैसे हैं, मतलब ये अपने साइज को बड़ा छोटा कर सकता है। एंड मैं श्योर हूँ कि आपको यहाँ पे क्वेश्चन आ रहा होगा कि भाई किसने किसको कॉपी किया, तो टेंशन ना लो, पूरे फैक्ट के साथ मैं बताऊंगा। मार्वल ने कॉमिक बुक्स में एंटमैन को एटम स्मैशर से पांच साल पहले इंट्रोड्यूस किया था। मतलब हाँ, एक तरह से एटम स्मैशर एंटमैन की कॉपी है। लेकिन देखो यहाँ पे ज्यादा कुछ मत हो जाना, क्योंकि नेक्स्ट कैरेक्टर है डॉक्टर फेट। इसी ने जस्टिस सोसाइटी ऑफ अमेरिका का फॉर्मेशन किया है एंड इसके जो पावर्स हैं उसे एंशिएंट इजिप्शियन पिरामिड से मिले हैं और ये पावर्स एग्जैक्टली डॉक्टर स्ट्रेंज जैसे हैं, जैसा कि आपने ट्रेलर में नोटिस कर ही लिया होगा। भाई ये क्लियरली मिरर डायमेंशन वाला इफेक्ट है। लेकिन यहाँ पे किसने किसको कॉपी किया, तो डीसी वालों ने इस कैरेक्टर को डॉक्टर स्ट्रेंज से 23 साल पहले, मतलब 23 इयर्स पहले कॉमिक बुक्स में इंट्रोड्यूस कर दिया था। तो हाँ, इससे आप समझ ही सकते होंगे कि कॉपी पेस्ट मार्वल डीसी दोनों आपस में ही करते रहते हैं। दोनों इस बात से एग्री भी करते हैं और उनको कोई इशू भी नहीं है। यहीं पे हमें जैसे कि एक और मेंबर साइक्लोन को ब्लरी फॉर्म में दिखाया गया है अपने पावर्स का यूज करते हुए। अब देखो इस कैरेक्टर के बारे में उतने डिटेल्स अभी तक अवेलेबल नहीं है और निकालना भी मुश्किल है सिंस इसे 2020 में ही इंट्रोड्यूस किया गया था। लेकिन हाँ, जिस तरह के इफेक्ट्स यहाँ दिखाए गए हैं मुझे मिस्टीरियो की याद आ गई। तो हाँ, ये था जस्टिस सोसाइटी ऑफ अमेरिका के मेंबर एंड उनके डिटेल्स। ट्रेलर में इसके बाद हमें एक सिटी में थोड़े एक्शन सीन्स दिखाए जाते हैं। लिटरली ये बताना मुश्किल है कि ये कहाँ हो रहा है, बट मेरा गेस है कि ये एक न्यू सिटी होगी जो कि एंशिएंट सिटी खंदक के ऊपर ही बनी होगी, जिसको ब्लैक एडम फिर से कैप्चर करना चाहता होगा। हॉकमैन यहाँ पे बोलता है कि हीरोज डोंट किल पीपल, जिस पे एडम रिस्पॉन्ड करता है मैं मारता हूँ, which clearly set up Black Adam का कैरेक्टर एज एंटी हीरो, जो कि एक्सपेक्टेड भी था। तो हाँ, जब 5000 साल के बाद ब्लैक एडम होश में आएगा एंड उसे सुपर हीरो का group Justice Society of America मिलेगा तो वो उनसे जुड़ जाएगा, उनका मेंबर बन जाएगा। बट ऑब्वियसली उनकी आइडियोलॉजी मैच नहीं होगी। जहां एक तरफ Justice Society of America as a super hero team किसी को मारेंगे नहीं, सबको बचाने की कोशिश करेंगे, वहीं ब्लैक एडम क्या करेगा सब जानते हैं। तो हाँ, मैं श्योर हूँ कि ब्लैक एडम और जस्टिस सोसाइटी आपस में ही लड़ जाएंगे, पूरा टीम ब्लैक एडम के अगेंस्ट हो जाएगा, जिसके बाद इस कैरेक्टर को as a proper villain setup किया जाएगा। इसके बाद हमें एक फनी सीक्वेंस भी दिखाया जाता है, लेकिन इंटरेस्टिंग है पीछे के ये दो कैरेक्टर्स। इसका नाम है एमॉन टोमैज एंड ये कैरेक्टर है एड्रियाना टोमैज, कॉमिक्स में ब्लैक एडम की वाइफ और लव इंटरेस्ट। एंड हाँ, ये दोनों एक दूसरे के भाई बहन हैं। टोमैज सरनेम से आपने गेस कर ही लिया होगा। यहाँ डॉक्टर फेट बोलते हैं कि उनके विजन ने उन्हें फ्यूचर दिखाया है। ब्लैक एडम के पास दो चॉइस हैं, वो या तो वर्ल्ड का डिस्ट्रॉयर बनेगा या फिर सेवियर। एंड ऑब्वियसली सब जानते हैं कि भाई वो डिस्ट्रॉयर ही बनेगा। और हाँ, ये भी कंफर्म हो गया कि डॉक्टर फेट भी डॉक्टर स्ट्रेंज की तरह फ्यूचर देख सकते हैं, वो भी टाइम स्टोन के बिना। अब ये वाला सिटी व्यू मुझे इंटरेस्टिंग लगा क्योंकि यहाँ आप ब्लैक एडम का एक स्टैचू देख सकते हो। तो हाँ, ये सब एंशिएंट सिटी खंदक के ऊपर बने न्यू सिटी का व्यू होगा। एंड मे बी इस सिटी में एक्सकेवेशन चल रहा होगा जहाँ से एंशिएंट चीजें निकलकर बाहर आ रही होंगी। यहीं पे एंड होते होते हमें एक फनी वे में एक और एक्शन सीन दिखाया गया जिसमें आप एड्रियाना टोमेस को देख सकते हो। एंड फॉर श्योर एडम यहाँ पहली बार न्यू वर्ल्ड को फेस कर रहा है, नहीं तो एक मिसाइल को इतनी क्यूरियोसिटी के साथ नहीं देखता। तो हाँ, ये वाले सीन के बाद ये सीन होगा। और यहीं पे एक और बहुत ही इंटरेस्टिंग डिटेल है, आप इनके वैन पे शिरुता इलेक्ट्रॉनिक्स लिखा देख सकते हो और शिरुता जो है वो खंदक सिटी का कैपिटल हुआ करता था। अब सिंस अभी के टाइम पे शिरुता वर्ड का यूज हुआ है तो ऐसा भी हो सकता है कि अभी भी इस सिटी का नाम खंदक ही है एंशिएंट टाइम से। तो हाँ यार, ये था मेरा ब्रेकडाउन। अच्छी बात ये थी कि इस ट्रेलर में पूरी की पूरी स्टोरी को रिवील नहीं किया गया है, बस एक बेसिक प्लॉट पता चला है। यही होप करो कि यही बेसिक प्लॉट पूरी स्टोरी ना रहे। पर हाँ, ड्वेन जॉनसन ब्लैक एडम के रोल में परफेक्ट लगे हैं एंड इसके बाद आप शायद ही किसी और एक्टर को इस रोल में इमेजिन कर पाओगे। वैसे आपको ये ट्रेलर कैसा लगा कमेंट जरूर करना एंड मुझसे कुछ मिस हो गया हो तो वो भी बताना। ब्लैक एडम की कॉमिक बुक स्टोरी जानने के लिए ऊपर वाली वीडियो देखें एंड कुछ रैंडम देखने के लिए नीचे वाली। मैं फिर से किसी और वीडियो में सुनाई दूंगा। Till then be desi be nerd.